नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा CAL vs TMC के बीच में जो Roxx Bengal T20 का तीसवां मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। तो इस वीडियो के अंदर आपको pitch condition, weather report, top picks और कौन से ऐसे प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए जिन्हें आप बना सकते हैं और कोई भी लीग कोई भी प्लेटफॉर्म पर आप लोग एक अच्छा खासा अमाउंट विन कर पाएंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एक चीज़ मैं यहाँ पर कवर करूँगा, तो इसीलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग ज़रूर कि आप लोग ज़रूर वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है वीडियोस बनाने के लिए। साथ में जो चैनल के पास रेड वाली बटन है उसको भी आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या होता है कि आपको जो फ्री में आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाएगी, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का निशान है उसको भी ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और अगर आप चाहते हैं कि आपको लाइनअप के बाद जो भी मेरी फाइनल टीम हो जिससे मैं खुद कॉन्टेस्ट ज्वाइन करता हूं वो आपके पास पहुंचे, तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। तो हमारा टेलीग्राम चैनल आप लोग कैसे ज्वाइन करेंगे, आपको सिंपल डिस्क्रिप यहाँ पर टाइटल के ऊपर क्लिक करना है और आपको एक लिंक मिलेगी। डायरेक्ट आप लोग इस लिंक को जैसे टच करेंगे सीधा आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे पहुंच जाएंगे। 1800 के आसपास वहां पर आपको मेंबर्स देखने को मिलेंगे, तो जाके ज़रूर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। यहां पर भी मैं आपको फ्री टीम ही प्रोवाइड कराऊंगा, तो ज़रूर आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। तो देखिए, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इस मैच के टॉप पिक्स की, तो पहली पिक यहाँ पर आती है शहबाज अहमद की, जिन्होंने 202 रन बनाए हैं और 5 विकेट निकाले हैं। दूसरी पिक है यहाँ पर संदीपन दास की, जिन्होंने एक सौ अड़सठ रन 15 विकेट निकाले हैं। तो मैं बात कर लेता हूँ सबसे पहले इस मैच के टाइमिंग की। तो ये मैच खेला जाएगा 7 बजे शाम के समय। वेन्यू देखिए दोस्तों, ईडन गार्डन रहने ही वाला है। हेड टू हेड अगर रिकॉर्ड में यहाँ पर बात करूँ तो आप लोग कलकत्ता कस्टम क्लब की अगर मैं बात करूँ तो ये अपना एक मैच जीत चुके हैं टपन मेमोरियल क्लब के खिलाफ, वो भी 11 रन से। तपन मेमोरियल ने अभी तक 9 मैचेस खेले हैं टूर्नामेंट में, 6 जीते हैं, 3 हारे हैं और ये अभी फर्स्ट पोजीशन पे है और इनके पास 12 पॉइंट्स हैं। जबकि जो कलकत्ता कस्टम है उसने 9 मैचेस खेले हैं, जो वो 3 जीती है और 6 हारी है और ये अभी लास्ट पोजीशन पे है और इनके पास 6 पॉइंट्स हैं। तो आप यहाँ पर एक अंदाज़ा लगा लेंगे कि जो तपन मेमोरियल क्लब है वो एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कलकत्ता कस्टम एक वीक टीम रहने वाली है। पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर दोनों को मदद मिलेगी, बैट्समैन को भी मिलेगी, बॉलर्स को भी मिलेगी। फास्ट बॉलर्स को यहाँ पर स्विंग देखने को मिलेगी शुरुआत के ओवर्स में और बैट्समैन यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से रन बना पाएंगे। वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर कोई भी साइन नहीं है रेन के, तो आप लोग इस मैच में अच्छा खासा अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि रेन के यहाँ पर चांसेस बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ प्लेइंग 11 की। तो सबसे पहले नाम आता है यहाँ पर समंतो गुप्ता का, जिन्होंने 120 रन बनाए हैं। प्रोसेनजीत दास ने 66 रन बनाए हैं। देपेरिया घोष ने यहाँ पर 2 रन 0 विकेट निकाले हैं। चिराग पाठक ने 118 रन बनाए हैं। अभिलाष शेमीवाल ने यहाँ पर 49 रन 10 विकेट निकाले हैं। शुभांकर बाल ने यहाँ पर 231 रन बनाए हैं। बपी मन्ना ने 3 रन 7 विकेट निकाले हैं।
अग्निपन ने यहाँ पर एक सौ इकहत्तर रन बनाए हैं। साकेत बनर्जी ने यहाँ पर तीन विकेट निकाले हैं। रविकांत सिंह ने यहाँ पर एक रन सात विकेट निकाले हैं। श्रेयांश चक्रवर्ती ने यहाँ पर दो रन तेरह विकेट निकाले हैं। तो आपको अगर यहाँ पे मैं बात करूँ, जो कोलकाता कस्टम क्लब है उसने एक सौ सिक्सटी नाइन रन बनाए थे अपने पिछले मुकाबले में और इनके जो बॉलर्स थे वो इस टोटल को डिफेंड नहीं कर पाए थे, यानी वो ये वाला मैच हार गए थे। इस मैच में जो है वो शुभंकर पाल टॉप स्कोरर रहे थे, छियासी रन बनाए थे। अग्निपन और चिराग पाठक ने यहाँ पर उनतालीस और तेईस रन बनाए थे। रविकांत और श्रेयांश चक्रवर्ती ने दो विकेट निकाले थे इस वाले मैच में। अब मैं अगर बात करूं तपन की, तो इनकी तरफ से देखिए गौरव चौहान आपको देखने को मिलेंगे, जिन्होंने इक्यासी रन चार विकेट निकाले। कौशिक घोष ने यहाँ पर चौरासी रन, संदीपन दास ने यहाँ पर एक सौ अड़सठ रन और पंद्रह विकेट निकाले हैं। विकास सिंह ने यहाँ पर बत्तीस रन चार विकेट, नीलकांता दास ने यहाँ पर पाँच विकेट निकाले हैं। शहबाज अहमद ने यहाँ पर दो सौ दो रन पाँच विकेट निकाले हैं। तरुण गदोरा ने यहाँ पर सत्तर रन बनाए हैं। शाकिर हबीब गांधी ने यहाँ पर एक सौ अड़तीस रन बनाए हैं। रमेश प्रसाद ने यहाँ पर आठ रन उन्नीस विकेट निकाले हैं। कैफ अहमद ने यहाँ पर दो सौ चालीस रन बनाए हैं और यहाँ पे पी ब्रह्मन ने पैंतीस रन ग्यारह विकेट निकाली हैं। तो जो तपन मेमोरियल है वो अपने पिछले मैच में एक सौ पैंसठ रन जो है उस वो चेस कर उस चेस नहीं कर पाई थी बीस ओवर्स में, तो ये भी अपना पिछला मुकाबला हार के आ रहे हैं। कैफ अहमद इस मैच के टॉप स्कोरर रहे थे, एक सौ आठ रन इन्होंने बनाए थे। शाकिब हबीब गांधी ने इक्कीस रन और सत्रह इक्कीस रन बनाए थे सत्रह गेंदों पे, और ब्रह्मन और यहाँ पे संदीपन दास ने दो दो विकेट निकाले थे। अब बात कर लेते हैं आप लोग इस मैच में best choice for captain and vice captain आपके लिए कौन है। तो सबसे पहले हैं शुभंकर बाल, जिन्होंने दो सौ इकतीस रन बनाए हैं। उसके बाद है अभिलाष शमीवाल, जिन्होंने उनचास रन दस विकेट निकाले हैं। उसके बाद है श्रेयांश चक्रवर्ती, जिन्होंने दो रन तेरह विकेट निकाले हैं। संदीपन दास, जिन्होंने एक सौ अड़सठ रन पंद्रह विकेट निकाले हैं। शहबाज अहमद, जिन्होंने दो सौ दो रन पाँच विकेट निकाले हैं। रमेश प्रसाद, जिन्होंने आठ रन उन्नीस विकेट निकाले हैं। तो आप लोग इन्हीं लोगों को कैप्टन वाइस कैप्टन अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। बाकी जो इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए हैं वो यहाँ पर शहबाज अहमद और संदीपन दास हैं। चाहे आप लोग जीएल कॉम्बिनेशन बना रहे हो, चाहे आप लोग हेड टू हेड कॉम्बिनेशन बना रहे हो, इन दोनों को ज़रूर अपनी टीम में रखिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करूँगा कि वीडियो आपको अभी तक बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी और आप लोग वीडियो को पूरा वॉच कर रहे होंगे, तो इसीलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप लोग भूल गए हो लाइक करना, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है इसको भी आप लोग ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें। ये सब आपके लिए बिल्कुल फ्री है। और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल की, टेलीग्राम चैनल का नेम भी मिल जाएगा, तो ज़रूर हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। तो दोस्तों चलिए चलते हैं Dream11 की तरफ और आपको कमाल की टीम क्रिएट करके दिखा देते हैं। जो यहाँ पर देखिए तपन मेमोरियल टीम है वो फर्स्ट पोजीशन पे है और एक स्ट्रॉन्ग टीम है, और यहाँ पे जो CAL है वो थोड़ी सी वीक टीम है यहाँ पर। तो आपको अगर मैच जीतना है तो आप लोग ये काम कर सकते हैं कि सेवन प्लेयर आप लोग TMC के पिक कर लें और फोर प्लेयर आप लोग यहाँ पे CAL की तरफ से पिक कर लें। बाकी अगर आप बैलेंस टीम बनाना चाहते हैं तो इस हिसाब से भी प्लेयर्स को पिक कर सकते हैं। तो अभी के लिए देखिए विकेट कीपर सेक्शन में आपके सामने तीन पिक नज़र आ रही हैं जो प्लेयर्स लास्ट मैच में खेले थे।
तो सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर एस बाल रहेंगे, दूसरे पिक आपके यहाँ पर एस अबीब गांधी रहेगी। तो दोनों प्लेयर्स लास्ट मैच में खेले थे और अच्छा परफॉर्म किए थे, तो लेना चाहें आप लोग दोनों प्लेयर्स को ले सकते हैं। दोनों का क्रेडिट इतना ज़्यादा नहीं है कि आगे आपको कोई भी प्रॉब्लम आए, तो इसीलिए मैं यहाँ पर एस बाल और यहाँ पे हबीब गांधी को अपनी टीम में पिक कर लेता हूँ। बैटिंग सेक्शन में देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं एस गुप्ता को पिक करूँगा। उसके अलावा यहाँ पर मैं देखिए यहाँ पे जी चौहान को पिक करने वाला हूँ। उसके अलावा यहाँ पर मैं यहाँ पर के अहमद को पिक करने वाला हूँ। ज़्यादा बैट्समैन के ऊपर फोकस नहीं करूँगा, ओनली थ्री बैट्समैन पिक करूँगा। बाकी जो पिच है वो बैटिंग को जहाँ पर सूट कर रही है, तो आप लोग लेना चाहें तो तीन से ज़्यादा भी बैट्समैन पिक कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए यहाँ पर एस अहमद को मैं पिक करने वाला हूँ। उसके अलावा यहाँ पर मैं एस दास को पिक करने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ पर वी सिंह की पिक है, आप लोग चाहें तो तपन की तरफ से इनको अपनी टीम में लेना चाहें तो ले सकते हैं। बाकी सी एल की तरफ से यहाँ पर कोई मेन ऑलराउंडर नहीं है जिसको आप लोग अपनी टीम में पिक करना चाहेंगे। बॉलिंग सेक्शन में देखिए यहाँ पर बी मन्ना है जो कि सीएल के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित हो सकते हैं, बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करते हैं, तो लेना चाहें तो आप लोग इनको पिक कर सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं। अभी के लिए यहाँ पर देखिए मैं ब्राह्मण को पिक करूँगा, प्रसाद को पिक करूँगा। उसके अलावा देखिए यहाँ पर स्वरूप एक तो बढ़िया बॉलर हैं, तो हमारे पास यहाँ पर देखिए नौ का क्रेडिट बचा है, तो मैं यहाँ पे बी मन्ना को पिक करूँगा। तो देख सकते हैं आपको सभी प्लेयर्स यहाँ पर तपन के ही देखने को मिलेंगे। फोर प्लेयर ओनली हम लोगों ने यहाँ पे सी एल के पिक किए हुए हैं। तो ये हमारी हेड टू हेड टीम रहेगी। इस टीम का ये मतलब है कि आप लोग डायरेक्ट यहाँ पर विन करेंगे, कहीं पर भी आप लोग इस टीम को लगाएंगे हंड्रेड परसेंट विनिंग आपको मिलेगी। तो इस टीम में अगर मैं बात करूँ कैप्टनसी की, तो मैं यहाँ पे एस दास को दूंगा, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर मैं एस अहमद को दूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन भी मैं सेम टीम के रखूंगा, वैसे मैं रखता नहीं हूँ, लेकिन यहाँ पर जो मैंने आपको स्टेट्स बताएं कि एक टीम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, दूसरी टीम बहुत ही ज़्यादा वीक है, तो उस हिसाब से आप लोग कुछ इस प्रकार का कॉम्बिनेशन रख सकते हैं। और जहाँ पर भी आप लोग प्ले कर रहे हो वहाँ पर जाके आप लोग हेड टू हेड में इस टीम को यूज़ कर सकते हैं, ज़रूर आप विन करेंगे, ये मेरी गारंटी है। बाकी देखिए जीएल में मुझे कोई भी चेंज करना है पड़े, जीएल में मैं देखिए ज़्यादा चेंज करूंगा नहीं, एक बैलेंस टीम बनाने की कोशिश करूंगा। तो जीएल की टीम आज शायद मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कराऊंगा, वैसे मैं आपको head to head team provide कराता हूं, लेकिन इस मैच में जो जीएल है वो शायद जीतना आसान होगा क्योंकि सभी लोग तपन की ओर से प्लेयर्स को पिक करेंगे, लेकिन हमें फोकस करूँगा जीएल पे कलकत्ता क्लब के तरफ से। तो इसीलिए जीएल की टीम पाने के लिए टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, पहले नंबर पे आपको हमारे लिंक मिलेगी, तो जाके ज़रूर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। और चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, पास में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर ऑल पे प्रेस करिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो भाइयों मिलता हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जहाँ भी रहिएगा सुरक्षित रहिएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। जितने भी फैंसी मैचेस हो, जितने भी फैंसी ऐप हो, जहाँ पर भी आप लोग इन्वेस्ट करते हो, ऑलवेज आप लोग वहाँ पे प्रॉफिट करें, अच्छा खासा अमाउंट विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो भाइयों मिलता हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।